नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है महिश और स्वागत आपका मेरे चैनल माहिदा टैकी पर दोस्तों मैंने अपने लिए निया माइक मंगाया है बोया का यह माइक आप देख सकते हैं जिसका मॉडल नंबर है बी वाई एम वन जी यहां तो मेरे को एक लंबी तार वाले माइक के ज़रूरती और इसका काफी अच्छा फीड़बैक सुना था तो मैंने क्यों आज इसके एंबोक्सिंग करते हो सब दर्शकों को बताते हैं कि माइक कैसा है यूज करने में क्या-क्या इसकी स्पेसिफिकेशन से बॉक्स चंदर आपको क्या-क्या मिल रहा है और आवाज भी है स्टिकर उसके अलबाए बैक साइड देखते हैं इसकी तो बैक साइड में सारी डिटेल है कौन सा सेल है इसके अंदर कंट्री ओफ एरिजिन यह मॉडल लंबर बीवाई एंबन और यह फिर से फ्रेंट तो यह लूक्स भी इसमें आपको इसमें दिखाई हुई है कि कैसा है यह माइक देखने में और इसको खोल के देखते हैं फटावर दोस्तों यह डबा थोड़ा पहले से फटावा आया था तो मुझे थोड़ा डाउट हो गया है कि पतानी कैसा निकले और यह पाउस तो काफी अच्छा लग रहा है इसका काफी कमवर्टेबल सा लेकिन हम इस और यह उसका जो माइक है यह आप देख सकते हैं काफी अच्छी क्वालिटी लग रही है ब्लैक कलर का ओन ऑफ बटन भी है उसके अंदर आप मोड में स्विच कर सकते हैं तो आईए है मैं आपको दिखाता हूं कि इसके और क्लोज लुक पुई बोया की ब्रेंडिंग हो र अवेलेबल था जो कि मैं भी आपको आगे दिखाऊंगा तार खोल के देखते हैं दोस्तों चेक करते हैं जरा कितनी बड़ी तार है यह कापी अच्छा है इन्होंने जैसे हमारे लैप्टॉप के जो चार्जर होते हैं केबल होते उसके साथ यह लगी होती है चेपीसी जो ह है तो वैसे इसमें दिया है ताकि आप तार को अच्छे-चे फोल्ड करके रख पाएं और यह खोलने के बाद देखें कितनी बड़ी तार है जी हां बहुत अच्छी लैंथ है तार की माइक भी हमें देखने को मिलने का भी छोटा सा माइक है तो अभी इस पर फॉर्म वगर क्लिप लगाएंगे तो यह बड़ा हो जाएगा थोड़ा सा देखने में डिसेंट लगेगा अभी अच्छा है ज्यादा बड़ा चोड़ा माइक नहीं है चोटा माइक और यह देखें तार इसकी कितनी लंबी है काफी सारे फोल्ड हो रखें इसके अंदर और यह इसका 3.5 यह बड़ा है तो यह अब आपको अधर एक्सेसरिस दिखाते जो पाउच के अंदर रखी हुई है इसको ओपन करके देखते हैं फटा-फट से तो इसके अंदर यह जो है फॉर्म है तो कि आप माइक के ओपर लगाएंगे इससे माइक खराब होने से भी बचेगा प्लस जो यह जो हवा की आवाज होती है उसको भी रोकने में मदद करता है अब फिट हो गया अच्छे से कापी कमफर्टेबल है उसके बाद हम बात करते हैं यहां पर तो यह जो दूसरा ओडियो जैक है और यहां पर जो बटन सेल मिला हुए एल और और पोर और उसके साथ यहां पर जो क्लिप है पहले तो दोस्तों मुझे नजर ही नहीं आया था कि यह समान अंदा रखा है मेरे को लगा बस माइक ही है मैंने पाउच खोल कहीं नहीं देखा था और मैं हरान था कि कमपटे नही है तो दूसरे डिरेक्शन में अटेच कर सकते हैं वैसे तो एक लिप चारो तरफ गूम जाता है और यह दोस्तों मेरा पुराना माइक था दो डाइसो रुपे में मैंने माइक खरीदा था अभी तक मैं 90 वीडियो जिससे शूट कर चुका हूँ और मेरे बक्ति का चैनल अल तो धेक्व करेंगे तो यहां पिए डालने का option है तो यहां पे आप जब टालेंगे तो आप इसको camera mod पे लगाकर कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो जो मैं शूट कर अवाज की ठीक लग रही है कोई इश्यू नहीं है और बाकी आगे देखते हैं जैसे रेगुलर रिउस करेंगे पता चलेगा मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में नहीं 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 लेके तब तक के लिए बने रही है मेरे चैनल पर बावाए